Bharat Jodo Yatra नांदेडमध्ये आलेली आहे. राहुल गांधींची भव्य रॅली होते आहे आणि आज सभा होणार आहे. आपल्यासोबत आहेत उत्तर प्रदेश काँग्रेसचे माजी अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू साहब. लल्लू साहब, बहुत बहुत स्वागत है. क्या जरूरत है भारत जोड़ने के लिए?
धन्यवाद।
चलने की थोड़ी जरूरत होती है.
देखिए, जिस तरह देश के हालात हैं, जो परिस्थिति है, ऐसे में आज एक नेता जो गरीब, कमजोर, शोषित, वंचितों की आवाज़ बनकर सड़कों पर संघर्ष कर रहा है, जहां देश की विविधता, एकता खतरे में है, जहां धर्म और संप्रदाय की राजनीति हो रही है, लगभग अगर आप देखेंगे तो जो दलें हैं और दलों का जो हालात है वह कहीं ना कहीं धर्म का सहारा ले रहे हैं.
हाँ, हम्म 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 हम्म
ऐसे में एक व्यक्ति महंगाई की बात कर रहा है, बेरोजगारी की बात कर रहा है, किसान की बात कर रहा है, शोषित की बात कर रहा है, पिछड़ों की बात कर रहा है, संविधान की बात कर रहा है, लोकतंत्र की बात कर रहा है, तो निश्चित तौर से यह एक क्रांति है और क्रांति बदलाव के रूप में आएगी.
लेकिन क्रांति है तो, लेकिन ये डिजिटल युग है ना, तो फेसबुक ट्विटर से भी अपना मैसेज भेजा जा सकता है, प्लेन से ट्रेन से वो यात्रा कर सकते थे, ज़्यादा लोगों से जुड़ सकते थे, पूरे भारत घूम सकते थे, बारह ही राज्यों में जा रहे हैं ऐसा भी बोला जा रहा है.
नहीं, देखिए, ये यात्रा जो आपका प्रश्न है, मैं एक तरफ ये इन विषयों के तरफ ये बताना चाहूँगा कि डिजिटल प्लेटफॉर्म एक व्यक्ति की आवाज़ हो सकती है, सोशल मीडिया एक व्यक्ति की आवाज़ हो सकती है, लेकिन ये जो हजारों और लाखों लोगों का जमावड़ा है, उत्साह है, जो इनका समर्थन है, जो इनका प्यार है, जो उत्साह है, वह नहीं देखने को मिल सकता है.
हम्म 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 अभी अभी एक चीज़ है कि rahul gandhi अपना काम कर रहे हैं. rahul gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा निकाली, लोगों में संदेश दिया, हम खड़े हैं, ये संदेश दिया. कांग्रेस के हर राज्य के नेता, हर तबके के नेता ये अपना काम कब करेंगे? ये सब लेके पूरे हर तबके तब कब जाएंगे? या फिर कोई ई डी का डर दिखाएगा तो पार्टी बदल लेंगे.
मैं समझता हूं कि जो परिस्थिति है, ऐसे में कांग्रेस का प्रत्येक नेता, प्रत्येक कार्यकर्ता आज गांव-गांव में लगा है, सड़कों पर है, संघर्ष कर रहा है. सिर्फ चश्मा बदलने की जरूरत है.
अभी अभी लल्लू साहब, लल्लू साहब, लल्लू साहब, लल्लू साहब, मुझे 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 बात करने दीजिए, मुझे बात करने दीजिए, मुझे नहीं, सुनिए सुनिए, हाँ हाँ हाँ,
चश्मा मैंने इसलिए कहा, चश्मा इसलिए कहा कि जिस तरह नहीं, मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूं कि जो प्रतंत्रता, जो परिस्थिति होना चाहिए, जैसे विपक्ष, अगर आप संसद में बोलना चाहते हैं तो संसद में माइक बंद कर दिया जाता है.
आप जैसे नहीं सुनिए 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 ना, एकदम एकदम करेक्ट है.
टीवी और मीडिया जो है कुछ खास लोगों के हाथ की कठपुतली बनी हुई है.
मेरा सवाल नहीं नहीं मेरा सवाल अलग है, मेरा सवाल अलग है. मेरा सवाल क्या है, आप जैसे जमीन से जुड़े नेता तो घूम रहे हैं, जो बड़े नेता है, जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, जो मंत्री रह चुके हैं, वो नहीं रुक रहे हैं आपके लिए.
बिल्कुल, देखिए, लोक लोकतंत्र में जनता जिसको अपना जनमत देती है वही बड़ा होता है.
हाँ, केडर है, मंत्री और नेता नहीं रुक रहे हैं.
नहीं, अभी तो आप देखिए कौन ऐसा नेता जो जा रहा है, सभी तो बने हुए हैं, लगातार है, सड़कों पर है, संघर्ष कर रहे हैं.
maharashtra में जो भाजपा ने नेताओं को इनकमिंग किया है उसमें से बीस परसेंट से ज्यादा नेता आपके हैं.
अगर आप ऐसे देखेंगे तो देश में बहुत सारे मौका परस्त हैं, भाजपा में भी है और तमाम क्षेत्रीय दलों में भी है, जो समय समय पर इधर से उधर जाना जाने की परंपरा बनाए रखते हैं। लेकिन जहां आज देश में कांग्रेस पार्टी सड़कों पर संघर्ष कर रही है, निश्चित तौर से ये बदलाव की शुरुआत है।
अभी लास्ट सवाल है कि जो बहुत बहुत ही मूलभूत सवाल है, फंडामेंटल क्वेश्चन, कि कांग्रेस के नेता ये जो चौबीस तक ये जो है मोमेंटम वो टिका रहना चाहिए, चौबीस तक टिकेगा तभी इसका फायदा हो सकेगा, हर दल को होगा। rahul gandhi के यात्रा में तो सभी जुड़ रहे हैं, कांग्रेस एन सी पी है, लेफ्ट पार्टी जुड़ रही है, वहाँ पे तमिल में स्टालिन के लोग भी जुड़े थे, तो क्या तो क्या ये सब लोगों को फायदा होने के लिए आप कोई रणनीति बना रहे हैं?
देखिए, यात्रा को आप एक रूप में मत देखिए, केवल राजनीतिक रूप में मत देखिए, सांस्कृतिक, साझी विरासत, विविधता, एकता, लोकतंत्र और जनता की आवाज।
हाँ हाँ हाँ
हजारों लाखों लोग हैं जो अपनी आवाज विभिन्न माध्यमों से उठाना चाहते हैं, चाहे महंगाई का मुद्दा हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, गरीबों का मुद्दा हो, तमाम क्षेत्रीय स्तर पर छोटे छोटे बड़े बड़े मुद्दे हैं जो लोग सड़कों पर संघर्षरत थे पिछले समयों में, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह लाठी डंडों के बल पर, मुकदमे के दम पर उनकी आवाज़ दबाई गई, उनके खिलाफ तमाम तरह के ऐसे हथकंडे अपनाए गए जिससे उनकी आवाज़ बंद हो सके। आज एक व्यक्ति चल रहा है तो उस आवाज़ को बुलंद तो कर रहा है, उनकी आवाज़ को उठाने का काम तो कर रहा है, भारत की धरोहर को बचाने का काम तो कर रहा है।
ठीक,
निश्चित तौर से नफरत की सियासत तो समाप्त होगी।
तो सब सब एक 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 लास्ट सवाल, सब साथ में रहेंगे लास्ट तक?
बिल्कुल, हम सब तो साथ में हैं ही, सभी है, बिल्कुल है, सभी नेता नहीं, सभी कांग्रेस का एक एक कार्यकर्ता साथ में है।
सब नेता साथ में रहेंगे rahul gandhi जी के? ठीक आहे. तर हे होते अजय कुमार लल्लू, ज्यांनी सांगितलं की सगळे नेते, सगळे काँग्रेसचे नेते rahul gandhi आहेत आणि ते शेवटपर्यंत त्यांच्या साथीला कायम राहतील. कॅमेरामॅन अजित सोबत अभिजित करंडे, एबीपी माझा, नांदेड.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.